हाँ तो नमस्ते और नी हाओ मेरे प्यारे दोस्तों, मेरा नाम है यासिन खान और मैं रहता हूँ ताइवान में। स्वागत है आप सभी लोगों का Namaste Taiwan यूट्यूब चैनल पर। उम्मीद है कि आप सभी लोग अच्छे होंगे, अपना ख्याल रख रहे होंगे और अपनों का भी ख्याल रख रहे होंगे। दोस्तों <clears throat> Namaste Taiwan YouTube channel के ऊपर जो सीरीज चल रही है, यहाँ पर आप लोग देख सकते हो मेरी कंप्यूटर स्क्रीन के ऊपर chinese अल्फाबेट लिखना सीखिए दोस्तों। ठीक है, तो chinese alphabets को मैं आपको लिखना सिखा रहा हूँ और ये होने वाला है पार्ट 2। अगर आपने अभी तक पार्ट 1 नहीं देखा है तो यहाँ पर आई बटन पर आप लोग क्लिक कर कर पार्ट 1 तक आप लोग पहुंच सकते हो। ठीक है दोस्तों, तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं आज का पार्ट 2 का वीडियो। यहाँ पर देखिए दोस्तों, सबसे पहला यहाँ पर वापस देखिए, मैं आपको बोल देना चाहता हूँ कि इससे पहला कि आप chinese वर्णमाला लिखने का वीडियो देखना शुरू करें, आप कृपया पेंसिल और नोटबुक तैयार रखें। ठीक है दोस्तों, मैंने आपको पहले पार्ट में भी बताया था कि अगर जो आपके पास ये जो स्क्वायर वाली जो नोटबुक्स है तो आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल साबित होगी। ठीक है दोस्तों, तो चलिए दोस्तों हम लोग आगे बढ़ते हैं यहाँ से। चलिए दोस्तों, यहाँ पर देखिए हमारा जो सबसे पहला alphabets है पार्ट 2 के वीडियो के अंदर वो है, यहाँ पर देखिए ल, क्या है, ल ल। ठीक है, चलिए दोस्तों हम लोग सीखते हैं अब इसको लिखना कैसे। यहाँ पर देखिए दो पार्ट से, नंबर 1 और नंबर 2। ठीक है दोस्तों, और ये होने वाला है अपर वन, ऊपर वाला अल्फाबेट है। ठीक है ना। चलिए दोस्तों देखिए इसको लिखते कैसे, यहां से एक और यहां से दो। ठीक है दोस्तों, वापस देखिए एक और ये दो। ठीक है दोस्तों, ये हो गया हमारा ल। ठीक है, देखिए दोस्तों जैसा यहाँ पर दिया हुआ है नंबर 1 और नंबर 2, आप उसी तरीके से लिखना। ठीक है ना दोस्तों, प्लीज आपसे रिक्वेस्ट करता हूं कि ड्राइंग बनाने मत लग जाना। ठीक है, chinese alphabets की, क्योंकि आगे आगे भविष्य में, फ्यूचर में अगर आप लिखने जाओगे तो आपको बहुत ही मुश्किल होगी। ठीक है ना, चलिए आगे बढ़ते हैं। यहाँ पर अगला अल्फाबेट से ग, क्या है, ग ग। देखिए ग को लिखना बिल्कुल आसान है। देखिए दो पार्ट्स के अंदर है, नंबर 1 और नंबर 2। ठीक है, यहाँ पर तो देखिए नंबर 1 को कैसे लिखेंगे, एक और ये हो गया दो। देखिए दोस्तों जो मैं ड्राइंग बना रहा हूं मेरे माउस से, ठीक है, यहाँ पर अगर जो आड़ी टेढ़ी सीधी नहीं बन रही तो प्लीज आप लोग माफ कर देना, क्योंकि माउस पेंसिल की तरह नहीं होता बिल्कुल एक्यूरेट। ठीक है ना, इसलिए तो देखिए दोस्तों यहाँ पर दो पार्ट में है, ग एक, देखिए एक और ये दूसरा, ये हो गया ग। ठीक है ना, ग। ठीक है, तो चलिए यहां से हम लोग आगे बढ़ते हैं। हाँ तो देखिए दोस्तों अब आ गया ख, क्या आ गया ख, और ये ख अल्फाबेट से वो भी है, ये ऊपर वाला अल्फाबेट से, ठीक है ना, तो ये हैगा ख। अब इसको लिखने का तरीका भी क्या है, ये भी है टोटल दो पार्ट में, नंबर 1 और यहां पर देखिए ये रहा नंबर 1 और ये रहा नंबर 2। ठीक है दोस्तों, चलिए यहां पर देखिए एक और यहां पर दो, ठीक है। वापस देखिए एक और यहाँ पर दो करके, ठीक है ना दोस्तों, एक और दो, ठीक है। तो ये हो गया हमारा ख। चलिए अब आगे बढ़ते हैं यहां से। अगला है हमारा ह। क्या है? ह, ह, ठीक है। तो देखिए ह को लिखना, ह भी दो पार्ट के अंदर, यहां पर देखिए नंबर 1 और ये रहा नंबर 2, ठीक है। पहला नंबर 1, 1 2, ठीक है। वापस देखिए 1 2। यार मेरी डिजाइन सही नहीं बन रही और मेरे को हंसी आ रही है जब मैं इसको लिखा, उसको मैं लिख रहा हूँ इस तरह, पर आप लोग थोड़ा अंडरस्टैंड कर लेना, ठीक है। 1, ये रहा 2, ठीक है ना दोस्तों। तो ये हो गया हमारा ह, और हाँ ये भी है ऊपर वाला अल्फाबेट, ठीक है ना दोस्तों। चलिए अब यहां से हम लोग आगे बढ़ते हैं। तो ये आ गया हमारा जी। क्या आ गया? जी। एक और बार देखिए जी, ठीक है। जी भी हमारा है दो पार्ट में, यहां पर देखिए नंबर 1 और ये रहा नंबर 2, ठीक है। तो उसको लिखना कैसे है? जी को सबसे पहला 1, फिर यहां से थोड़ा सा ऊपर 2 करके, ठीक है, ये रहा 2। वापस देखिए 1 और यहां से 2, एक और बार 1 और ये रहा 2, ठीक है। हाँ तो दोस्तों ये हो गया हमारा जी, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं यहां से। अब आ गया हमारा छी, छी, छी। ये भी देखिए यहां पर जो ऊपर वाला है alphabets, और ये सिर्फ एक ही पार्ट में है, ठीक है। यहां पर देखिए एक खत्म, एक खत्म, एक खत्म, ठीक है। देखिए दोस्तों छी को लिखना बिल्कुल आसान है, एक खत्म, एक खत्म, ठीक है दोस्तों। चलिए अब यहां से हम लोग आगे बढ़ते हैं। अब आ गया हमारा सी। देखिए सी, इंग्लिश में तो जो सी होता है वो ऐसा होता है ना, देखिए यहां पर सी ऐसा होता है ना इंग्लिश में, लेकिन chinese में सी कैसा है, टी की तरह है ना। तो यहां पर देखिए ये भी है दो पार्ट्स में, एक और ये रहा दूसरा पार्ट, दो पार्ट में। तो सबसे पहला देखिए इसको क्या करना है, नंबर 1, एक, फिर यहां से 2, ठीक है, 1 2, एक और बार देखिए 1 2, ठीक है। यार कितनी गंदी ड्राइंग है मेरी यहाँ पर, ठीक है। चलिए दोस्तों देखिए यहाँ पर हो गया ये यू, ये ऊपर वाला आएगा, ठीक है ना अभी तक। चलिए दोस्तों यहाँ से आगे बढ़ते हैं हम। हाँ तो दोस्तों चलिए देखिए खत्म हो गए आज के जो वीडियोस के, आज के जो पार्ट 2 के जो alphabets थे वो खत्म हो गए दोस्तों। अगर आपको अभी तक कोई भी, अगर आपको समझ आ गया है alphabets तो ठीक है, नहीं तो अगर आपको जो कोई भी परेशानी आती है तो यहाँ पर आप लोग आ जाइए Namaste Taiwan 7 ये मेरा इंस्टाग्राम आईडी दिया हुआ है मैंने, यहाँ पर आके मेरे को ऐड कीजिए और अगर आपके जो भी क्वेश्चन है वो पूछ लीजिए आप मेरे को, जल्द से जल्द आपको मैं रिप्लाई देने की कोशिश करूंगा। वीडियो अच्छा लगे तो आप इसको लाइक मारिए और आप इसको शेयर कर सकते हैं अपने दोस्तों के साथ। चैनल का जो कॉन्सेप्ट है वो अच्छा लग रहा है तो आप इसको सब्सक्राइब भी कर सकते हो। आपके नॉलेज के लिए बता दूं कि जो ये वाली लैंग्वेज है वो बोली जाती है ताइवान में, <clears throat> Macau में, हांगकांग में, चाइना में, मलेशिया में और सिंगापुर में। ठीक है दोस्तों, तो चलिए दोस्तों, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए, अपनों का ख्याल रखिए। अलविदा, बाय बाय और जय जय हिंद।